हेलो दोस्तों, मैं Dr. Anish Chandarana, हृदय रोग विशेषज्ञ, consultant cardiologist, CIMS HOSPITAL Ahmedabad से आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं, आप सबको शुभकामनाएं देता हूं। हृदय रोग की मात्रा पिछले 10 से 20 सालों में भारत देश में खूब प्रमाण में बढ़ी है और इसलिए जानना जरूरी है कि हृदय रोग क्यों होता है और उससे बचने के उपाय क्या है। काफी बातें की गई है, मगर आपको याद रह जाए ऐसी छोटी सी बात सूत्रात्मक तरीके से मैं आपको करना चाहूंगा। यदि हृदय रोग से बचना है तो हमें तीन त का त्याग करना पड़ेगा और तीन स को जीवन में अपनाना पड़ेगा। कौन से तीन त का त्याग करेंगे? नंबर वन तंबाकू, बहुत डेंजरस है, उससे कैंसर भी होता है, हार्ट अटैक भी होता है। नंबर दो तेल, घी बगैर तेली पदार्थ, कम से कम मात्रा में उसका उपयोग करें। नंबर तीन तनाव, जो 21वीं सदी की एक अपनी गिफ्ट है, उसके ऊपर हमें काबू पाना पड़ेगा। कौन से तीन स को हम जीवन में स्थान देंगे? बहुत इंपॉर्टेंट है। स से पहला बनता है सलाद। जो भी सलाद है, वेजिटेबल्स है, ड्राई फ्रूट्स है, बहुत ही अच्छी चीज है और हमें जीवन में स्थान देना है। दूसरा स यानी कि श्रम। आजकल हम देखते हैं हर इंसान व्हीकल का उपयोग कर रहा है, मशीन का उपयोग कर रहा है, श्रम का स्थान जीवन से मिट गया है। हर रोज कसरत करे, प्राणायाम करे, आसन करे और दैनिक जीवन में भी श्रम को स्थान दे। और तीसरा स है श्रद्धा, खुद के ऊपर श्रद्धा, जो ईश्वर, भगवान, खुदा, जिस जिसमें भी मानते हैं उनके ऊपर श्रद्धा इंसान को हर बीमारियों से बचाने में बहुत काम करती है। तो पहली तो बात हुई तीन तक को त्याग करे, तीन स को जीवन में स्थान दे। दूसरी बात, जानेंगे कैसे मुझे हार्ट अटैक हो सकता है, जानेंगे कैसे मुझे हार्ट की बीमारी हो सकती है। जानने का एक ही उपाय है, हार्ट अटैक के लिए जो भी जिम्मेवार चीज है उनको आप जानो। ब्लड प्रेशर, डायबिटीज और कोलेस्ट्रॉल, ये सब हार्ट अटैक लाते हैं। कैसे जानेंगे? सिम्स जैसे अद्यतन अस्पताल में आओ, हेल्थ चेकअप डिपार्टमेंट में अपना हेल्थ चेकअप कराओ, जिसके अंदर न सिर्फ शुगर, न सिर्फ ब्लड प्रेशर, न सिर्फ cholesterol, heart, kidney, liver, brain और कैंसर रिलेटेड सब उसी जानकारी को पाई जाती है, जिससे भविष्य में आपको शायद तकलीफ हो तो कैसे रोके। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, आप अपना रेगुलर हेल्थ चेकअप कराओ। और तीसरी बात, हेल्थ चेकअप के बाद सिम्स के कंसल्टेंट डॉक्टर, सिम्स के कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट जो भी आपको सलाह दे, जो भी सूचना दे, उनका जीवन भर के लिए पालन करो। मेरी आप सबको खूब शुभकामनाएं, आपका हृदय का स्वास्थ्य बना रहे, ऐसी शुभकामनाएं के साथ Dr. Anish Chandarana.